दा टावरिंग टेडर्स से मैं राजिन पसात्र पाठी, नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका अपने इस चैनल पर शौगत और अबनंदन करता हूं, हम लोग बित्तिय निवेस के बारे में अच्छी तरह से सीख रहे हैं, और सेसंस चला रहे हैं, उसमें सब चीजों का करम बा से मिश्टर हरी शुंदर त्रपाठी जी ने पर्सनल फाइनेंस के बारे में अच्छी तरह से बताया हुआ है, आपने देखा होगा जो की कफी यूजपुल है, इसी तरह मैं अभी क्रम बार वीडियोज इन्वेस्टमेंट के बारे में बनाऊंगा, इसलिए आप से निवे फाइदा उठा सके हैं, दोस्तों, why one should invest? इसका सबसे पहला कारण है कि जो हमारे पास capital है, धन है, उसे हम जयों कत्यों रखने से साल भरे के बाद जो inflation होता है, जो धन का value होता है, वो कम पड़ जाता है, इसलिए हमें इन्वेस्ट करके पैसे को, धन को grow करना पड़ता है, बढ़ाना पड़ता है, इसलिए इन्वेस्ट करना ज़रूरी है, ताकि हमारा financial goal पूरा हो सके हैं, इन्वेस्टिंग हम homes या states खरीद करके भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, बच्चों के higher education के लिए, higher education के लिए धन संग्रह के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, साथ ही, बैंक में जमा हुआ पैसा, या assets को, movable और immovable assets को खरीदने में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, दोस्तों investing कई कारणों से बहुत जुरूरी है, जैसे अपना धन, money जो है उसे बढ़ाने के लिए, grow करने के लिए, जैसा कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं, दूसरा inflation बीट करने के लिए, inflation इतना तेजी से बढ़ रहा है कि आपका पैसा दब जाता है, तो महगाई को मात देने के लिए इन्वेस्ट करना, पैसे को grow करना बहुत जडूरी है, इसी तरह से है, जो हमारे बिविन प्रकार के बित्तीय लक्ष होते हैं, financial goal उनको अचीब करने के लिए भी पैसे इन्वेस्ट करना, धन इन्वेस्ट करना जडूरी है, इसी तरह है, अर्ली इन्वेस्टिंग करना और क्रम बार रेगुलरी करना, हमारा जो रिटार्मेंट का फंड है, वह भी बन जाता है, why we should invest early हमें बहुत जल्दी पैसा invest क्यों करना चाहिए क्योंकि early investing is the better जल्दी से invest करना भी सही रहता है investing early is beneficial for building long term wealth and securing your future तो जो हम जल्दी से अगर पैसे का investment कर लेते हैं तो long term के लिए जो wealth बनता है वो उसमें हमको benefit मिलता है साथ में हमारा future भी secure रहता है इसी तरह से नियमित रूप से और छोटा छोटा निवेस एक systematic तरीके से हमारे wealth को बनाता है और हमारा financial goal को अचीब करा देता है यही सब कारण है जिसकी वेसे हमें early investment करना चाहिए early investment कर ही देना चाहिए क्योंकि early investment हमें allow करता है power of compounding का benefits allow करता है उसका हमें benefit मिलता है इसी तरह साथ टर्म के ups and downs या fluctuations के लिए अगर हम early investment कर देते हैं तो हमें long term growth जो हमारा amount invested है उसमें potential growth long term में देखने को मिलता है यही हमारा benefit है thank you दोस्तो दटाबरिंट टेडर्स आप सब का धन्यवाद इसी तरह हम क्रमबार वीडियो बना करके आप तक पहुचाने की कोशिस करेंगे इसलिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि next वीडियो आपको समय पर पहुच जाए धन्यवाद